Good morning to all the dear students. Today I am going to teach you mathematics of class 5th. Exercise 14B. Find the ratio between 15 meter and 25 meter. B number है find the ratio between 18 kg and 13 kg, 30 kg. अब देखिए इसके बीच का हमें रेशियो निकालना है 15 मीटर अपान 25 मीटर। तो देखिए फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी थ्री रेशियो फाइव, ये थ्री रेशियो फाइव हो गया। इसी तरीके से नेक्स्ट हमारा है एटीन के जी और थर्टी के जी, यानी बी नंबर, ये ए नंबर था, बी नंबर कैसे सॉल्व करेंगे, एटीन के जी थर्टी के जी। अब देखिए सिक्स थ्री ज़ा फाइव ज़ा, यानी थ्री रेशियो फाइव, दोनों का रेशियो फाइव आएगा, थ्री रेशियो फाइव। अब इसमें पूछ रहा है कि क्या रेशियो दोनों का जो ऑब्टेन हुआ इक्वल है, तो आप लिखेंगे यस, दोनों का थ्री रेशियो फाइव आया था। Can we say 15 metre 25 metre are in proportion, तो यस, ये भी प्रपोर्शन में है, दोनों प्रपोर्शन में है। इसी तरीके से in proportion x ratio y equals to Z ratio R, तो x and R are called. देखिए आपने एक्सरसाइज में ही पढ़ा होगा, इसमें देखिए ये the first and fourth term are called extremes, पहला और चौथा जो टर्म होता है यानी फर्स्ट और फोर्थ, देखिए ये फर्स्ट है और ये फोर है, तो इसको हम क्या कहेंगे, एक्सट्रीम्स कहेंगे, E X T R E M E S. और एक्स, एक्स है और इसमें देखिए X into R Y into Z, X R हो जाएगा और वाई। अब देखिए इसको क्या कहेंगे, Y and Z are called mean, इसको मीन्स कहते हैं। देखिए यहाँ आपने देखा होगा कि जो सेकेंड और थर्ड टर्म होता है उसको मीन्स कहते हैं, फर्स्ट और फोर्थ टर्म एक्सट्रीम कहा जाता है। अब इसमें देखिए ये पूछ रहा है are the number 18, 30, 21, 35 proportion में है, इसको चेक करना है। अगर यस है तो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स निकालना है, यानी ये जो फर्स्ट और फोर्थ है उसका, अ, फर्स्ट मीन का मतलब होता है सेकेंड और थर्ड का मल्टीप्लाई करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम यानी इन दोनों को का मल्टीप्लाई, फर्स्ट और फोर्थ का मल्टीप्लाई करेंगे और देखेंगे कि the product of equal to the product of extreme equal होगा कि नहीं होगा, ये चेक करना है। तो देखिए एटीन और थर्टी का रेशियो निकाल देते हैं। एटीन और थर्टी का रेशियो पूछ रहा है तो निकालते हैं। सिक्स थ्री ज़ा और सिक्स सिक्स ज़ा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी यानी थ्री अपान फाइव आया, यानी रेशियो हमारा कितना है थ्री रेशियो फाइव। इसी तरीके से हमारा ट्वेंटी वन और थर्टी फाइव का निकाल देंगे, सेवन थ्री ज़ा सेवन फाइव ज़ा यानी थ्री रेशियो फाइव, ये भी आ गया, यानी थ्री अपान फाइव आया था। देखिए थ्री अपान फाइव यानी थ्री रेशियो फाइव, तो दोनों क्या है, देखिए find the product of extreme. देखिए हमें मीन्स पहले क्या निकालना है, पूछ रहा है कि यस क्या इन दोनों का प्रपोर्शन सेम है, तो आप लिखेंगे यस इसका प्रपोर्शन सेम है। Product of means, product of means निकालेंगे, प्रोडक्ट ऑफ मीन्स निकालेंगे। इसका मतलब है, मीन्स का मतलब देखिए आपको मैंने पहले ही बताया था, मीन्स का मतलब होता है सेकंड और थर्ड, सेकंड और थर्ड का मल्टीप्लाई। देखिए ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, तो सेकंड और third thirty into twenty one zero हो गया, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स हंड्रेड टेन आया। अब product of second, product of extreme निकाल लेते हैं, एक्सट्रीम्स का प्रोडक्ट निकालते हैं। एक्सट्रीम का प्रोडक्ट यानी फर्स्ट इंटू फोर्थ। हम्म, इसमें देखिए थ्री वन ज़ा थ्री, सिक्स हंड्रेड थर्टी आएगा और इसमें भी सिक्स हंड्रेड थर्टी, तो दोनों का थर्ड नंबर आप लिखेंगे यस। थर्ड नंबर क्या पूछ रहा है, इक्वल है तो लिखेंगे यस। इसका भी आ रहा है three sixty, sorry six thirty, six hundred thirty, इसका भी आ रहा है सिक्स हंड्रेड थर्टी और दोनों इक्वल हैं। अब देखिए फाइंड द मिसिंग टर्म। अब ये देखिए ये प्रपोर्शन में है तो फर्स्ट एंड फोर्थ का multiply x into forty five equals to nine into second of third यानी फोर्टी। तो देखिए यक्स इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, nine into forty upon forty five, nine five जा एट जा, यक्स आ जाएगा आपका eight, x equals to eight आ जाएगा।
सेम वे आप बाकी क्वेश्चंस करेंगे। देखिए फर्स्ट और फोर्थ का, सेकंड थर्ड का मल्टीप्लाई कर दीजिए। डी नंबर, अब इसमें देखिए फर्स्ट है फोर इंटू यक्स, फर्स्ट है ये फोर्थ है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, तो first into fourth equals to second into third, यानी सेवन इंटू ट्वेंटी। यक्स क्या आ जाएगा, seven into twenty upon four आ जाएगा, फोर फाइव ज़ा थर्टी फाइव, यक्स की वैल्यू आ गई थर्टी फाइव। इसी के साथ ही एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। Thank you so much.